राज्य में गिट्टी व बालू की रोक लगने के बाद जहां एक ओर सारे निर्माण कार्य ठप पड़े हैं, वहीं हर रोज की कमाई करने वाले राजमिस्त्री व मजदूरों को खाने के लाले पड़ रहे हैं। जहां सरकारी योजनाओं का लाभ आम जनता को मिलना चाहिए था, वैसे काम भी बाधित हो गए। आवास योजनाओं को माने विराम सा लग गया है। वहीं पतरातू क्षेत्र के सुपर थर्मल पावर एनटीपीसी के काम में भी ब्रेक सा लग गया है। कहीं से भी कोई नया काम बालू तथा गिट्टी का नहीं मिलने की वजह से कुछ नहीं हो पा रहा है। सरकार के द्वारा गिट्टी और बालू की रोक के बाद चारों ओर हाहाकार मच गया है। रोजमर्रा की कमाई करने वाले मजदूर तथा राजमिस्त्री बेरोजगारी का दंश झेलते हुए यह कहने पर मजबूर हो गए हैं कि अब हमें किसी अन्य राज्य की ओर पलायन करना पड़ेगा, वरना हमारे घर परिवार वाले भूखों मर जाएंगे। ऐसे में अब ये देखने वाली बात होगी कि सरकार के द्वारा बालू और गिट्टी की छूट कब दी जाती है। आए दिन विभिन्न क्रशरों में होती कार्रवाई तथा बालू की ढुलाई पर लगे रोक ने क्षेत्र के विकास कार्य को भी विराम दे दिया है। मोटी पूंजी लगाकर ट्रैक्टर व अन्य वाहन खरीदने वाले वाहन मालिकों की भी हालत खस्ती हो गई है। उनका कहना है कि अब हमारे किश्ती पर भी आफत है, ऐसे में कैसे चलेगा भगवान जाने। पतरातू से जयकिशन पाठक की रिपोर्ट।
राजेश कुमार ठाकुर मेरा नाम है और मतलब कितने दिन से बैठे हुए हैं। गिट्टी बालू और गिट्टी है ये सब बाधा डालने की वजह से हम लोग बैठे हुए हैं। एन टी पी सी में भी वही हाल है। और और क्या एन टी पी सी में बालू गिट्टी और <clears throat> मतलब नहीं मिलने पर हम लोग अभी गरीबी छा गई है। गरीबी छा गई है, काम नहीं मिल पा रहा है। अभी हम लोग बेरोज़गार हैं, बैठे हुए हैं।